Hello my dear students, today our topic is data handling. आज की क्लास में हम डाटा हैंडलिंग के टॉपिक को पढ़ेंगे। डाटा हैंडलिंग क्या होता है? Data means information, handling means organise करना। हैंडलिंग मतलब ऑर्गेनाइज करना। तो डाटा हैंडलिंग का मतलब क्या होगा? Data means information, handling means organise करना। मतलब जो हमारी इंफॉर्मेशन है किसी भी चीज की, उसे सही ढंग से ऑर्गेनाइज करना क्या कहलाएगा? डाटा हैंडलिंग कहलाएगा। तो डाटा हैंडलिंग का मतलब आप समझ गए, जो भी कोई इंफॉर्मेशन है उसे सही ढंग से ऑर्गेनाइज करना, सही ढंग से लिखना, वो क्या कहलाएगा? डाटा हैंडलिंग कहलाएगा। तो अब हम पढ़ते हैं हमारी क्या इंफॉर्मेशन है और किसे हमें डाटा हैंडलिंग, डाटा को हैंडलिंग करना है, मतलब ऑर्गेनाइज करना है कौन सी इंफॉर्मेशन को। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, a local book shop issues books on five days of a week of the week. एक लोकल बुक शॉप है जो वीक में फाइव डेज बुक इश्यू करती है, ठीक है, बुक्स देती है। रीड द टेबल केयरफुली, ये जो टेबल बना हुआ है इसे हमने केयरफुली पढ़ना है और आंसर के आंसर दी क्वेश्चन, क्वेश्चन के आंसर देने हैं। ओके बच्चों, तो यहाँ हमें डेज दिए हुए हैं, कौन से डेज को उन्होंने बुक्स दी है? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Five days उन्होंने बुक दी है और टेलीमार्क में हमें बताया गया है कितनी कितनी बुक्स दी हुई है और नंबर ऑफ बुक इश्यूड बताया गया है हमें। ओके बच्चों, और देखिए यहाँ पे टेलीमार्क किया गया है, इसे क्या बोलते हैं? टेलीमार्क बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या है? Number of, number of books issued, जो नंबर, जो बुक्स इश्यू की गई है वो है। मंडे को कितनी बुक इश्यू की गई थी? थर्टीन। तो थर्टीन को हमने टेलीमार्क में कैसे लिखा? वन टू थ्री फोर और फाइव को हमने स्लाइडिंग लाइन में बनाया। इसी तरह से वन टू थ्री फोर और फाइव को हमने स्लाइडिंग लाइन में बनाया। फिर उसके बाद वन टू थ्री, तो कितने हो गए ये? थर्टीन हो गए। फाइव फाइव और थ्री थर्टीन, ठीक है। टेली मार्क में हम थर्टीन को किस तरह से लिखते हैं? वन टू थ्री फोर और फाइव हमारा स्लाइडिंग होता है। Six seven eight nine ten हमारा स्लाइडिंग होता है। फिर वन टू थ्री, तो इसी तरह से हमने मंडे का थर्टीन कर लिया है टेली मार्क करके। ट्यूसडे का हमने नाइनटीन कर लिया है टेली मार्क करके। वेनसडे का ट्वेंटी वन किया है और थर्सडे का थर्टीन, फ्राइडे का ट्वेंटी फाइव। तो ये हमारा क्या है? हमारा डेटा हैंडलिंग बन गया है, मतलब हमने जो इंफॉर्मेशन है उसे इस तरह से ऑर्गेनाइज किया है, ठीक है। टेलीमार्क आप सीख गए। अगर जैसे फाइव है तो हम क्या करते हैं? One two three four five, तो फाइव लाइन जो होती है उसे स्लाइडिंग लाइन में करते हैं। फिर उसके आगे की इसी तरह से जितने होंगे उतनी लाइंस आ जाती है। ओके बच्चों, अब हम उसके बाद हमने ये ऑर्गेनाइज कर लिया है अपने डेटा को। उसके बाद हमारा क्वेश्चन है, how many books were issued on Tuesday. Tuesday को कितनी बुक्स इश्यू की गई थी? कितनी बुक इश्यू की गई थी ट्यूसडे को?
ये रहा ट्यूसडे का रिकॉर्ड। कितनी की गई थी? 19 बुक्स। कितनी बुक की गई थी? 19 बुक्स। ठीक है, ट्यूसडे को कितनी बुक इश्यू की गई थी? 19 बुक्स। फिर सेकंड क्वेश्चन है, on which two days the same number of books were issued. कौन से दो दिन सेम नंबर की बुक इश्यू हुई थी? कौन से दिन हुई थी? इसमें भी 13 हुई है और इसमें भी 13 हुई है। और कौन कौन से दिन हुई है? मंडे को और थर्सडे को। तो इसमें क्या आ जाएगा? Monday and Thursday, Monday and Thursday. Okay, कौन से दो दिन हुई है same book issued? Monday and Thursday. Okay, अब थर्ड क्वेश्चन है, on which, on which day were the maximum books issued. अब मैक्सिमम का क्या है? सबसे ज्यादा बुक्स किस दिन हुई है? सबसे ज्यादा किस दिन हुई है? 25। सबसे ज्यादा हुई है फ्राइडे को। तो सबसे ज्यादा वाला कौन सा डे है हमारा? फ्राइडे। सबसे ज्यादा बुक इश्यू हुई है हमारी फ्राइडे को। ओके, अब फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, how many total books were issued in a week. मतलब जो पूरा वीक है उसमें कितनी बुक इश्यू हुई है। अब हमें पूरे वीक में बताना है, तो हमारा जो हमने जो, अ, ये डेटा को ऑर्गेनाइज किया है, इनकी टोटल ये सारी बुक्स है, तो इनको हम क्या कर देंगे? टोटल कर लेंगे। 13 और 19 कितना हुआ? 32। 32 और 21, 53, 53 और 13, 66 और 66 और, अ, 25, 91 बुक्स। इनका सबका टोटल किया तो क्या निकला? 91। कितनी बुक्स हो गई? 91 बुक्स। टोटल बुक्स कितनी है? 91 बुक्स। तो हमने क्या किया है, इस तरह से अपने डाटा को ऑर्गेनाइज किया है। उसके बाद सभी हमारे जो क्वेश्चन है उनके आंसर दे दिए हैं। ओके बच्चों, तो आपको ये समझ में आ गया होगा क्वेश्चन कि हम अपने डेटा को किस तरह से ऑर्गेनाइज करते हैं। इस तरह से हम ऑर्गेनाइज करते हैं और जो हमारे क्वेश्चंस होते हैं उनके हम आंसर इजिली दे पाते हैं। अब हमारा सेकंड क्वेश्चन है, the number of trees of different type of planted inside the garden. मतलब जो ट्रीज हैं, जो नंबर ऑफ ट्रीज हैं डिफरेंट टाइप्स के, उन्हें गार्डन के अंदर प्लांट किया गया है, मतलब बोया गया या उगा, मतलब लगाया गया है, ठीक है, टाउन के। Is shown in the following table. हमें क्या करना है, टेबल में उसे शो करके दिखाना है कि किस तरह से किया है। तो सबसे पहले हमें बताया गया है कि हमारे ट्रीज कौन-कौन से हैं, फिर हमें बताया गया ट्रीज के नंबर कितने हैं।
कौन कौन से ट्रीज है? मैंगो के ट्री है हंड्रेड, नीम के ट्री है थ्री हंड्रेड, बनियन के ट्री है, बनियन ट्री कितने हैं? टू हंड्रेड, गुलमोहर ट्री है थ्री फिफ्टी और पाम के ट्री है वन फिफ्टी। अब सबसे पहले इतने सारे तो हम नहीं बना पाएँगे, तो हमें क्या करना है? Represent this information using a pictograph where one tree equals to fifty trees. हमें इसे पिक्टोग्राफ की हेल्प से बनाना है और वन ट्री किसके, कितने ट्री के बराबर है? फिफ्टी ट्रीज के बराबर है। जैसे कि मैंगो के कितने ट्रीज है? हंड्रेड ट्री है। तो अगर वन ट्री फिफ्टी ट्री के बराबर होगा तो हंड्रेड ट्री कितने ट्री के बराबर होंगे? हंड्रेड ट्री होंगे टू ट्रीज के बराबर, है ना? जब वन ट्री फिफ्टी ट्री के बराबर है तो हंड्रेड ट्री कितने ट्री के बराबर होंगे? टू ट्रीज के। तो हम यहाँ पे टू ट्रीज को बना देंगे। उसके बाद है नीम का, नीम के कितने ट्री हैं? Three hundred. One tree fifty tree के बराबर है तो थ्री हंड्रेड ट्री कितने ट्री के बराबर होंगे? थ्री हंड्रेड को हम फिफ्टी से डिवाइड करेंगे तो कितने ट्री के बराबर हो जाएँगे? सिक्स ट्रीज के बराबर। तो यहाँ पे हम क्या बना देंगे? सिक्स ट्रीज बना देंगे। Two, three, four, five, six. ठीक है। अब नेक्स्ट है बनियन ट्री। बनियन ट्री कितने हैं? Two hundred. One tree fifty tree के बराबर है तो टू हंड्रेड ट्री कितने ट्रीज होंगी? कितने ट्री के बनाएँगे हम? सीधा सा है फिफ्टी फोर जा, तो हम कितने ट्री बनाएँगे? Four trees. Two hundred trees four tree के बराबर हैं। ओके, अब नेक्स्ट है गुलमोहर थ्री फिफ्टी। ठीक है, फिफ्टी को हम डिवाइड करेंगे थ्री फिफ्टी से तो कितना आ जाएगा? सेवन जा। तो गुलमोहर के कितने ट्री बनेंगे? सेवन ट्रीज। तो गुलमोहर के ट्री कितने बने हमारे? सेवन ट्रीज। ठीक है, अब नेक्स्ट है पाम का। पाम के कितने ट्रीज हैं? वन फिफ्टी। अब वन ट्री कितने कितने को रिप्रेजेंट करता है? फिफ्टी को। तो वन फिफ्टी को, वन फिफ्टी के कितने ट्री बनेंगे? फिफ्टी थ्री जा वन फिफ्टी थ्री ट्रीज। तो पाम के भी हमने कितने ट्री बना लिए? थ्री ट्रीज बना लिए। तो आप समझ गए होंगे, यहाँ पे लिखा रहता है क्वेश्चन में कि कितने ट्रीज, कितने, ए, कितने जो पिक्चर है, पिक्टोग्राफ है, वो कितने ट्रीज को रिप्रेजेंट करता है, तो हम यहाँ पे उतने ही पिक्टोग्राफ बनाते हैं। ओके बच्चों, तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हमने किया है। आज की क्लास आपकी यहीं खत्म होती है, इसकी आप घर पे प्रैक्टिस कीजिएगा। Thank you.